जेतारन उपखंड के कामलिय ग्राम पंचायत के लूनी नदी में 25 साल बात पानी आया उसी को देखने के लिए आसपडोस की गाउं की भीड लग गई इसी भीड में से एक शक्स नदी के तेज बहाओ में बह गया ग्रामिनों द्वारा शक्स को बचाने की कोशिश की लेकिन कोशिश नाकाम लए ग्रामिनों द्वारा पुलिस वा प्रैशाशन को सुचना दी पुलिस द्वारा सड़क के दोनों और का रास्ता बंद करवाया NDRF टीम को बुलाए टीम द्वारा पानी में चार घंटे तक तलाश की लेकिन शक्ष का पता नहीं चला टीम द्वारा तलाशी जारी है दूसरी ओर लांबिया ग्राम पंचायत की घटना पानी की डिग्गी में एक शक्स का शव मिला ग्रामिनों द्वारा पुलिस को सुचना दी पुलिस की सुचना में शाव को डिग्गी से बहार निकाल कर पोस्माटम करा के परिजनों को सुखोर किया प्रशाशन की ओर से आमजन को सुचना दी की नदी और नालो से दूर रहे